आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel divine music में। आज मैं आपको khatu shyam ji की व्रत कथा सुनाऊंगी। हिंदू धर्म के अनुसार श्री कृष्ण बार्बरिक के महान बलिदान से बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने वरदान दिया कि जैसे ही कलयुग उतरेगा आपकी पूजा श्याम के नाम से की जाएगी। सच्चे मन से आपके नाम का जप करने मात्र से आपके भक्त बच जाएंगे और उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी और उनके सारे दुख कष्ट दूर होंगे। श्री shyam baba की कहानी मध्यकालीन महाभारत से शुरू होती है। उन्हें पहले बार्बरिक के नाम से जाना जाता था। वे घटोत्कच के पुत्र थे, जो बहुत शक्तिशाली गदावाहक भीम का पुत्र था और मोरवी राक्षस मुर की बेटी है। वह बचपन से ही बहुत वीर और महान योद्धा थे। साथ ही उन्होंने अपनी माता और भगवान कृष्ण से युद्ध की कला सीखी थी। उन्होंने घोर तपस्या करके नव दुर्गा को प्रसन्न किया और उन्हें तीन अमिट बाण मिले, जिससे वे तीन बाणों के रूप में प्रसिद्ध हुए। अग्निदेव उससे प्रसन्न हुए और उन्हें एक धनुष दिया, जिसमें उन्हें तीनों लोकों में विजयी बनाने की शक्ति थी। महाभारत के युद्ध की घोषणा सुनकर बार्बरिक ने अपनी मां से आशीर्वाद लिया और अपनी मां से वादा किया कि वे हारे हुए पक्ष का समर्थन करेंगे। वह तीन बाणों और एक धनुष के साथ एक नीले घोड़े पर सवार होकर कुरुक्षेत्र के युद्ध के मैदान की ओर चल पड़े। श्री कृष्ण ने ब्राह्मण का वेश धारण किया और उनके पास बार्बरिक की परीक्षा लेने का विचार आया। उन्होंने बार्बरिक पर हंसते हुए कहा कि कैसे सिर्फ तीन बाणों से युद्ध जीता जा सकता है। तब बार्बरिक ने कहा कि युद्ध में शत्रु को परास्त करने के लिए एक बाण ही काफी है और यदि तीनों बाणों का प्रयोग किया जाए तो ब्रह्मांड को नष्ट किया जा सकता है। यह जानकर श्री कृष्ण ने उन्हें पीपल के सभी पत्तों में भेद करने की चुनौती दी। वे दोनों पीपल के पेड़ के नीचे पहुंचे। बार्बरिक ने चुनौती स्वीकार की और अपने अंगरखा से एक बाण निकाला और भगवान को याद करते हुए बाण छोड़ दिया। क्षण भर में बाण श्री कृष्ण के चरणों में चारों ओर घूमने लगा, क्योंकि उन्होंने अपने पैरों के नीचे एक पत्ता छिपा रखा था। बार्बरिक ने कहा कि तुम अपने पैर हटा लो, नहीं तो ये तुम्हारे पैरों को छेद देगा। तत्पश्चात श्री कृष्ण ने बार्बरिक से पूछा कि वह किस ओर से युद्ध में भाग लेगा। तब बार्बरिक ने अपनी मां को दिया वादा दोहराया कि वह उस पक्ष की मदद करेगा जो कमजोर और हार रहा था। श्री कृष्ण जानते थे कि कौरवों की युद्ध में हार निश्चित है और इसी वजह से यदि बार्बरिक ने उनका साथ दिया तो परिणाम गलत पक्ष में जाएगा। बार्बरिक ने ब्राह्मण रूपी श्री कृष्ण से प्रार्थना की कि वे अपना पैर पत्ते के ऊपर से हटाएं, वरना उनका पैर घायल हो जाएगा। श्री कृष्ण ने अपना पैर हटा लिया और बार्बरिक से एक वरदान मांगा। बार्बरिक ने कहा कि हे यजमान, आप जो चाहें मांग सकते हैं, मैं वचन का पूर्ण पालन करूंगा। ब्राह्मण रूपी श्री कृष्ण ने शीश दान मांगा। यह सुनकर बार्बरिक तनिक भी विचलित नहीं हुए, परंतु उन्होंने श्री कृष्ण को अपने वास्तविक रूप में दर्शन देने की बात कही, क्योंकि कोई साधारण व्यक्ति यह दान नहीं मांग सकता था। तब श्री कृष्ण ने अपने वास्तविक रूप में प्रकट हुए। उन्होंने महाबली, त्यागी, तपस्वी वीर बार्बरिक का मस्तक रणचंडिका को भेंट करने के लिए मांगा और साथ ही वरदान दिया कि कलयुग में तुम मेरे नाम से जाने जाओगे, मेरी शक्ति तुम में निहित होगी। देवगण तुम्हारे मस्तक की पूजा करेंगे। जब तक यह पृथ्वी, नक्षत्र, चंद्रमा तथा सूर्य रहेंगे तब तक तुम लोगों के द्वारा मेरे श्री श्याम रूप में पूजने रहोगे। मस्तक को अमृत से सींचा और अजर अमर कर दिया। मस्तक ने संपूर्ण महाभारत का युद्ध देखा एवं युद्ध के निर्णायक भी रहे। युद्ध के बाद महाबली बार्बक कृष्ण से आशीर्वाद लेकर अंतर्ध्यान हो गए। बहुत समय बाद कलयुग का प्रसार बढ़ते ही भगवान श्याम के वरदान से भक्तों का उद्धार करने के लिए वह khatu में चमत्कारी रूप से प्रकट हुए। एक गाय घर जाते समय रास्ते में एक स्थान पर खड़ी होकर चारों थनों से दूध की धाराएं बहाती थी। जब ग्वाले ने यह दृश्य देखा तो सारा वृत्तांत भक्त नरेश खंडेला के राजा को सुनाया। राजा भगवान का स्मरण कर भाव विभोर हो गया। स्वप्न में भगवान श्री श्यामदेव ने प्रकट होकर कहा कि मैं श्यामदेव हूँ। जिस स्थान पर गाय के थन से दूध निकलता है वहां मेरा शालिग्राम स्वरूप शिला रूप विग्रह है। खुदाई करके विधि विधान से प्रतिष्ठित करवा दो। मेरे इस शिला विग्रह को पूजने से जो khatu आएंगे उनका सब प्रकार से कल्याण होगा। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय, बोलो खाटू श्याम भगवान की जय, जय श्री श्याम। ऐसे ही अच्छी अच्छी जानकारी के लिए, धार्मिक कथाओं के लिए मेरे YouTube channel Divine Music को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें। धन्यवाद।